नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबों के बीच एक बड़ी अपडेट के साथ उपस्थित हुआ हूं। जी हां, और यह खबर है एमडीएम के संचालन से संबंधित। एमडीएम के संचालन संबंधित नए नियमों से शिक्षक आहत हैं। उन्होंने सरकार को दूसरी व्यवस्था करने को कहा। एमडीएम योजना के नए नियमों ने शिक्षकों को परेशान कर दिया है। इस कारण प्रारंभिक स्कूलों के प्रधानाध्यापकों ने इस योजना को संचालित करने में अपनी असमर्थता जताते हुए विभाग के उच्चाधिकारियों को पत्र प्रेषित कर इससे मुक्त करने की अपील की है। बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघर्ष मोर्चा के राज्य संयोजक चंद्रकांता ने बताया कि अब इस योजना को चलाने के लिए एचएम को पीएफएमएस के तहत यूजर आईडी और पासवर्ड जनरेट करना होगा, वेंडरों को जोड़ना होगा, भुगतान के लिए सभी अभिस्रवों का विद्यालय शिक्षा समिति के सचिव से हस्ताक्षर कराकर उसे अपलोड करना होगा एवं मेकर के द्वारा एडवाइस जनरेट करना होगा, यानी कि एचएम के द्वारा। सबसे बड़ी समस्या यह है कि ग्रामीण क्षेत्रों में ऐसे दुकान शायद ही कहीं हो जिनके पास जीएसटी नंबर हो, दुकान का बैंक अकाउंट हो और ईमेल आईडी भी बना हुआ हो। दूसरी बड़ी समस्या ये होगी कि इस योजना को स्कूल से संचालित करने के लिए सभी स्कूलों में data entry operator, computer, printer, scanner और इंटरनेट की व्यवस्था करनी होगी, जिसके लिए अतिरिक्त फंड कहां से आएगा इस पर विभाग मौन है। इसकी कोई जानकारी किसी के पास नहीं है। तीसरी और अहम बात यह है कि शिक्षकों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए तैनात किया गया है। बहुत कम प्रधान शिक्षक ऐसे हैं जो कंप्यूटर में दक्षता रखते हैं। इस प्रकार से कहा जा सकता है कि निश्चित रूप से एमडीएम संचालन के लिए जो नई व्यवस्था विभाग के द्वारा की गई है उसमें वर्तमान प्रधानाध्यापकों की परेशानी बढ़ेगी और इसके लिए निश्चित रूप से विद्यालय में data entry operator, computer, scanner और इंटरनेट की व्यवस्था के लिए अलग से अतिरिक्त फंड उपलब्ध होनी चाहिए। तो दोस्तों, कैसा लगा यह टॉपिक? यदि अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट्स करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।